यही लेक सिटी उदैपूर की नैसरगे खुबसूर्टी का राज यहां की नीली जीलो में छिपा हुआ हो। लेकिन जीलो के किनारे बैठे इस शहर के बाशिंदो का कंठ लगातार सूखा जा रहा है। आखिर क्यों देखे इस रिपॉर्ट में। लेक सिटी उदैपूर की जीले शहर के बाशिंदों की लाइफ लाइफ लाइन रही है। जरूरी 98 MLT पानी की जरूरत के मुकाबले गर्मियों में 68 MLT से भी कम पानी की सप्लाई हो रही है। शहर के प्रमुक जलस्रोत में फतैसागर, पिछोला, देवास पृथम और दृती के अलावा मांसी वाकल शामिल है। लेकिन इन सभी जगों पर पानी भराव शमता से बहुत कम है। ऐसे में जलदाय विभाग के लिए आने वाला समय चिनोती साबित होगा। उदैपुर शहर में एक दिन छोड़ कर एक से दो घंटे पेजल सप्लाई होती थी। लेकिन गर्मी की शुरुआत के साथ ही जलापूर्ती का ये समय आधे से भी कम रह गया है। शहर को प्रति दिन पानी की जरुवत करीब 98 MLD है। उदैपुर शहर में कुल उभोकताओं की संख्या करीब 85,000 है। शहर में हेंडपम 2654, पंघट 226, ट्यूवेल 50, कुवे बावडियां 20 है। लेकिन ग्राउंड वाटर लेवल के नीचे जाने से पेजल के इन स्रोतों में पानी ना के बराबर है। फते सागर का जलिस्तर 4 फिट पहुँच गया है। पिछोला जहील का जलिस्तर भी सिल लेवल तक पहुँच गया है। मांसी वाकल में 862 MCFT पूर्ण भराव शमता के मुकाबले मात्र 130 MCFT पानी बचा है। जैसमन में 27.5 फिट पूर्ण भराव शमता के मुकाबले महज 8 फिट 5 इंच पानी शेश है। मादडी, आकोदडा और देवास पृतम बांध पूरी तरह से खाली है। पेजल किल्लत की वजए भले ही कमजोर मांसून का होना रहा हो लेकिन फिलहाल शेहरवासी जीलों किनारे बैठ कर भी प्यासे हैं। दरसल विभाग के पास पेजल की इस जरूरत को पूरा करने के लिए करीब 10 फिसदी से ज्यादा पानी की कमी है। ऐसे में विभाग ने आपातकालीन प्लान रस्म अदाईगी के तौर पर तैयार तो किये लेकिन गर्मी में पानी की मांग बढ़ते ही ये प्लान भी धराशाई हो गये। जीलों किनारे प्यासे बैठे लेक सिटी उद्यापुर के बाशिंदों का यह हाल उन तमाम दलों के राजनेताओं के उस सफे जूट को और ज़्यादा पुक्ता करता है जो उन्होंने आम लोगों से बोट मांगते बक्त पेजल जैसी बुनियादी जरूत को पूरा करने के आश्वासन के साथ किया था लेकिन अब इन राजनेतिक दलों के नुमाइदों को यह समझने की भी जरूत है कि साहब यह जनता है देख रही है और देख लेगी कैमरा परसन प्रकाश के साथ रभी कुमार शर्मा फर्स्ट इंडिया न्यूज उदैपुर